दोस्तों, अगर आप भी अपने वीडियोस की एडिटिंग मोबाइल फ़ोन से करते हो, लेकिन आप चाहते हो कि मैं अपने एडिटिंग इस ढंग से करूं कि मेरे वीडियो और भी प्रोफेशनल दिखने लगे, तो दोस्तों इस वीडियो को आप आखिरी तक देखिए। दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन मेरा दावा है कि वीडियो अगर आप आखिरी तक देख सकते हो तो आपको दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैं इस वीडियो में छोटी से लेकर बड़ी ऑप्शन को भी कवर करूँगा। यानी कि मैं क्रोमा की, out animation, custom animation, alpha opacity, बहुत सारे जितने भी kinemaster के हम लोगों को ऑप्शन है उसको मैं फुल डिटेल में एग्जांपल देके बताऊंगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगी। तो दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा वीडियो अच्छी लगी तो, और वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए मैं आपको ले चलता हूँ डायरेक्ट kinemaster.
तो आप जब अपने kinemaster ऐप्स को ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरीके से देखने को इंटरफेस मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो प्लस का आइकन है जिस पे हम लोग प्रोजेक्ट जाके बनाते हैं, उसके लेफ्ट राइट आपको एक ऑप्शन मिलता है। दोस्तों ये जो ऑप्शन है, अगर इसको अगर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ से आप जाके बहुत सारे इफेक्ट को खरीद सकते हैं, मतलब कि डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। बहुत सारे वीएफएक्स को आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इसके बगल में जो आइकन है ये यूट्यूब का है। आप चाहें तो यूट्यूब पर kinemaster का एक चैनल है, उस पर जाके वीडियो को एडिटिंग कैसे की जाती है उसको देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर कुछ क्वेश्चन भी आप पूछ सकते हैं और क्वेश्चन के बगल में दोस्तों आपको एक सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है। दोस्तों सेटिंग पर आप जाओगे तो यहाँ पर काफ़ी सारे सेटिंग्स है, तो अभी इसकी ज़रूरत नहीं है इसलिए मैं इसको छोड़ देता हूँ, ठीक है। अब मैं आ गया इधर। दोस्तों यहाँ पर जितने भी प्रोजेक्ट, कई बार ऐसा होता है कि हम लोग किसी प्रोजेक्ट पर काम करते हैं तो वो एक दिन में नहीं बनता, हम लोग को एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, यहाँ तक कि हफ्तों लग जाते हैं। तो दोस्तों अगर kinemaster की यही अच्छी बात है कि अगर kinemaster से आप अगर एडिट करते हो और मान लीजिए कि आपने मिनिमाइज़ हो लिया और या आपका मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ ही हो गया, तो आपका जितना प्रोजेक्ट आपने बनाया था वो सेव हो जाता है ऑटोमेटिक, ठीक है। तो देखिए जैसे मैं इस वाले प्रोजेक्ट पे अगर क्लिक करता हूँ तो इस पर आपको देखने को मिल जाता है Maddening tech, यानी कि अगर मैं इस टेक्स्ट पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर हम लोगों को टेक्स्ट यहाँ पे कुछ भी, जैसे मैं लिख देता हूँ यहाँ पर टेक, तो ये देखिए हो गया ना। तो इस तरीके से हम अपने किसी भी प्रोजेक्ट को एक नेम दे सकते हैं। जैसे ये अनटाइटल्ड है तो दोस्तों मैं यहाँ पे अपना नाम लिख देता हूँ shahnawaz, सॉरी ये मैंने अपना नाम लिख दिया। तो इस तरीके से हम अपने किसी भी प्रोजेक्ट को एक नाम दे सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैं वीडियो को तीन पार्ट में बांटूंगा। दोस्तों सबसे पहले मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सिक्सटीन इस टू नाइन वाला रेशियो हम तभी क्लिक करेंगे जब हम लोग को यूट्यूब वीडियो बनाना हो, और ये फुल स्क्रीन वीडियो बनाना हो तो आप नाइन इस टू सिक्सटीन पर भी क्लिक कर सकते हैं। और आपको इंस्टाग्राम या फेसबुक वगैरह के लिए या यूट्यूब के लिए भी अगर आप वीडियो बनाते हैं तो वन इस टू वन, यानी कि जितना लंबाई उतना चौड़ाई आप चुन सकते हैं, दोनों इक्वल रहेगा। तो मैं अभी सिक्सटीन इस टू नाइन पर क्लिक कर देता हूँ। और दोस्तों मैं आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि वीडियो जो है दोस्तों वो मैं लगभग चार पार्ट में बनाऊँगा कि हम लोग मीडिया कैसे सिलेक्ट करते हैं, ठीक है, मीडिया के टोटल एडिटिंग के बारे में बताऊंगा। फिर उसके बाद दोस्तों मैं आपको लेयर के बारे में बताऊंगा। उसके बाद दोस्तों मैं वॉइस के बारे में बताऊंगा। उसके बाद दोस्तों मैं ऑडियो के बारे में बताऊंगा। और उसके बाद जो छोटी मोटी जो मिसलेनियस इधर साइड में हम लोग को देखने को मिल जाती है इसके बारे में, यानी कि मैं वीडियो को पांच भाग में डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी जो दोस्तों मैं बताने वाला हूँ वो आपको वो मैं आपको बताने वाला हूँ मीडिया के बारे में। तो चलिए मीडिया पर क्लिक कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसे हमने मीडिया पर क्लिक किया तो यहाँ पर हम लोगों को बहुत सारे वीडियोस, तो देखिए दोस्तों मीडिया में हम लोग क्या-क्या सिलेक्ट कर सकते हैं। हम लोग सिलेक्ट कर सकते हैं अपने वीडियोस को, अपने फ़ोटोज़ को और अपने ऑडियोज़ को। तो दोस्तों मैं यहाँ पर क्या सिलेक्ट करूँगा, अपने किसी वीडियो को सिलेक्ट करूँगा और क्लिक कर दूँगा। देख सकते हैं दोस्तों वीडियो यहाँ पर आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर हम किसी फ़ोटो को भी अपने टाइमलाइन पर सेट कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपके जानकारी के लिए बता दूँ, ये जो रेड वाला जो लाइन है नीचे, इसको हम लोग प्ले हेड कहते हैं, ठीक है। तो चलिए मीडिया पर अब हम लोग क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों मीडिया पर जब क्लिक करेंगे तो सबसे पहला ऑप्शन जो हम लोग को देखने को मिल जाता है वो है यहाँ पर सीज़र का, यानी कि कैंची वाला। तो दोस्तों अगर इस कैंची पर हम क्लिक करते हैं तो दोस्तों हम लोग को यहाँ पर पांच ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। Trim to left of play head, अगर हम लेफ़्ट वाले को ट्रिम करना चाहते हैं प्ले हेड के लेफ़्ट, यानी कि ये वाला पार्ट, तो इधर वाले को अगर हम ट्रिम करना चाहते हैं तो इसको क्लिक कर देंगे, ट्रिम हो गया। ये दोस्तों यहाँ पे अंडू रिडू है जिसका ज़रूरत पड़ेगा तो मैं इसको अंडू कर देता हूँ, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों अगर trim to right of play head करना है तो इस पर क्लिक करेंगे, ये हो गया। फिर से मैं बैक ले लेता हूँ। अगर दोस्तों स्प्लिट एट प्ले हेड करना है, यानी कि आपको दो भाग में बांट देना है अपने वीडियो को, तो स्प्लिट एट पर क्लिक कर देंगे। फिर से मैं इसको अंडू हो जाता हूँ। और दोस्तों नीचे आपको मिल जाता है split and insert freeze frame, यानी कि प्ले हेड जिस पोजीशन पे है, अगर मैं इस पे split and insert freeze frame कर दूंगा तो ये जो एक है यहाँ से एक फ्रीज फोटो, यानी कि एक फ़ोटो कैप्चर हो जाएगा और यहीं पर इंसर्ट हो जाएगा। ये देखिए इंसर्ट हो गया ना ये फ़ोटो, देखिए यही ये था और ये यहाँ हो गया। दोस्तों मैं यहाँ से अंडू हो जाता हूँ। फिर से दोस्तों मैं इस पर क्लिक करूँगा तो इसमें एक ऑप्शन और बच जाता है जो है एक्सट्रैक्ट ऑडियो। तो दोस्तों वीडियो में कुछ ऑडियो है तो उसको अगर अलग करना है तो यहाँ पर हम लोग एक्सट्रैक्ट ऑडियो पर क्लिक करेंगे और ये देख सकते हैं ऑडियो जो है यहाँ से एक्सट्रैक्ट हो गई, ठीक है। अब दोस्तों ऑडियो में हम लोग जब जाएंगे तो हम लोग को काफ़ी सारा ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे हम लोग अपने साउंड को कम ज़्यादा कर सकते हैं। दोस्तों कई बार आपने देखा होगा कि आप अगर हेडफोन में लगा कर किसी चीज़ वीडियो को देखते हो तो कभी-कभी ये होता है कि एक साइड ही आवाज़ आती है, या तो लेफ़्ट में या तो राइट में। तो आप चाहें तो अगर सिर्फ चाहते हो कि राइट में ही आवाज़ जाए तो लेफ़्ट वाले को राइट में कर दो, चाहते हो कि सिर्फ लेफ़्ट में जाए तो राइट वाले को भी लेफ़्ट में कर दो। दोस्तों इस तरीके से। और अगर ये अगर नॉर्मली रहेगा तो ऐसे दोनों एयर्स में आवाज़ जाएगा। दोस्तों हमको नीचे हम लोग को पिच का ऑप्शन मिल जाता है। दोस्तों पिच का मतलब होता है आवाज़ को पतला कर देना, भारी कर देना, ठीक है। जैसे पिच को मैं इंक्रीज़ करूँगा तो ये दोस्तों आवाज़ एकदम बच्चे की तरह हो जाएगी, एकदम पतली सी आवाज़, एकदम जैसे कि बिल्ली बोल रही हो, ठीक है, जैसे कि आपने टॉकिंग टॉम में देखा होगा। आइए दोस्तों अगर मैं इसको नीचे की तरफ लाता हूँ माइनस में, तो दोस्तों ये होगा क्या ना कि ये आवाज़ एकदम मोटा एकदम भा-, भारी सा हो जाएगा, ठीक है। तो इसका तो यूज़ ये हो गया। अब दोस्तों यहाँ पर अगर मैं मीडिया पर क्लिक करता हूँ तो दोस्तों हम लोग को यहाँ पे क्रॉपिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। दोस्तों क्रॉपिंग में देख सकते हैं कि स्टार्टिंग पोजीशन है एक एंड पोजीशन है। तो दोस्तों देखा होगा आपने कभी-कभी, जैसे मान लीजिए मैं इस वाले वीडियो को थोड़ा यहाँ लाकर यहाँ ट्रिम करके यहाँ स्प्लिट एट प्ले हिट कर देता हूँ। अब दिखाता हूँ आपको ये जो क्रॉपिंग है, अगर मान लीजिए मैं इसको इस तरीके से कर लेता हूँ और वीडियो को अगर प्ले करता हूँ, ठीक है, ये देखिए आपको देखने को मिल रहा होगा ना कि जो स्टार्टिंग पोजीशन कुछ और था मेरा और ये फुल हो गया आके। तो इस तरीके से अगर है, अगर आपको सेम रखना है तो इसको कंटिन्यू कर देंगे और राइट क्लिक करेंगे तो दोस्तों ये यहाँ पर एंड पोजीशन लास्ट पोजीशन इसका सेम हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसे कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं फिर से अगर मीडिया पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर हम लोग को साउंड का मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं अपने मीडिया के वॉइस को कम कर देता हूँ। और दोस्तों यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया लेफ़्ट राइट और पिच, ये तो आप जानते ही हैं। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ लेफ़्ट राइट और फिर पिच में भी कुछ कुछ कर सकते हैं। दोस्तों फिर से जब एनिमेशन पर हम क्लिक करेंगे तो क्लिप ग्राफिक्स का ऑप्शन मिल जाता है। बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर हैं। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ और दोस्तों यहाँ पर लिख देता हूँ सब्सक्राइब नाउ, ठीक है, मैंने लिख दिया। अब जब ये स्टार्ट होगा, अब मैं इसको राइट क्लिक करता हूँ, अब ये देखिए आ गया ना ये। तो इस तरीके से मैं इसको अंडू हो जाता हूँ फिर से, ठीक है। तो इस तरीके से हम किसी भी चीज़ को लगाकर अपने ऑडियंस को ग्रीट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हम लोग को नीचे इस ऑडियो को मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। फिर से मीडिया पर जब क्लिक करूँगा तो स्पीड कंट्रोल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप अपने वॉइस को वन एक्स से फोर एक्स, एट एक्स, यानी कि अगर आपकी वीडियो अगर फोर्टी फाइव मिनट की है, यहाँ से आप जैसे जैसे इंक्रीज़ करोगे तो आप देखोगे कि आपकी जो वीडियो की लेंथ है वो घटने लगी, यानी कि वीडियो आपका फास्ट होगा तो लेंथ तो घटेगा ही। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर हम लोग को म्यूट ऑडियो का भी ऑप्शन मिल जाता है। आप अगर ऑडियो को म्यूट करना चाहते हैं तो आप इस पर कर दें, लेकिन ऑटोमेटिक आपका पिच ऑन हो जाएगा फिर, ठीक है। तो यहाँ से ऑडियो को मैं म्यूट नहीं करता हूँ, ठीक। फिर दोस्तों अगर यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा तो स्पीड कंट्रोल पे जैसे मैं आया है तो यहाँ पर आप अपने वीडियोस को तेज़ भी कर सकते हो, धीमा भी कर सकते हो, धीरे भी कर सकते हो। दोस्तों तो आप अपने बहुत बार ऐसा होता है कि मान लो अगर मैं मोटो व्लॉग बनाता हूँ रास्ते में, अगर मैं बाइक से जा रहा, तो दोस्तों आवाज़ आपने देखा होगा कि मतलब कैसा एकदम कचर पचर एकदम अजीब सा आवाज़ आता है, क्योंकि वीडियो पूरा फास्ट हो जाता है तो ऑडियो को समझ में आती है, इसलिए हम लोग को ऑडियो यहाँ से म्यूट करने का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। और वीडियो को छोटा करने के लिए हम लोग अपने टाइम को बढ़ा देते हैं। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पे नीचे रोटेट एंड मिररिंग का ऑप्शन मिलता है, जिसपे अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो ये देखिए क्या हुआ। अगर इस पर क्लिक करूँ अगर इस पर क्लिक करूँ तो ये देखिए एंटी क्लॉकवाइज में ये घूमेगा, यानी कि घड़ी जैसे घूमता है उसके उल्टा। अगर ये करूँ तो ये क्लॉकवाइज में घूमेगा। इस तरीके से हम लोग इसको मिररिंग कर सकते हैं। अब दोस्तों उसके बाद हम लोग को कलर फिल्टर का ऑप्शन भी मिल जाता है। तो कलर फिल्टर पर जब दोस्तों हम लोग जाएंगे तो यहाँ पर बहुत सारे देख सकते हो कलर हम लोग को देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो मैं इसको नॉर्मल ही रहने देता हूँ, ठीक है ना। और दोस्तों फिर से अगर मीडिया पर क्लिक करूँ तो यहाँ पे कलर एडजस्टमेंट, जैसे हम लोग को कॉन्ट्रास्ट, ब्राइटनेस, सनलाइट यहाँ पर देखने को मिल जाता है। जैसे हम इस तरीके से अगर आपको लगती है कि मुझे वीडियो में थोड़ी और भी कुछ करनी चाहिए तो इस तरीके से आप कर सकते हो, यहाँ से सेट कर दो। उसके बाद दोस्तों हम लोग को यहाँ पर वॉल्यूम इन्वलप, दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि वीडियो में जो हम लोग म्यूजिक सेट करते हैं तो हम लोग कहीं पे वॉइस धीमी, कहीं पे तेज़, यानी कि ऐसी ज़रूरत पड़ती है। जैसे मान लीजिए मुझे five second, five point six second पर अगर मुझे आवाज़ को थोड़ा और तेज़ करना है तो इस तरीके से मैं कर दूँगा। यहाँ पर थोड़ा ये करके थोड़ा आगे बढ़ के इसको यहाँ ले लूँगा और यहाँ पे थोड़ा आके इस तरीके से, तो ये जो मेरा आवाज़ होगा यहाँ पर जो 5.6 सेकंड पर है वो काफ़ी बढ़ जाएगा वॉइस इन्वलप के ज़रिए से। तो इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं वॉइस इन्वलप के नीचे अगर आऊँ तो ऑडियो फिल्टर का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आपको वॉइस चेंजर, वॉइस चेंजर में आपको रोबोट, डीप मॉड्यूलेशन और दोस्तों चीप मंक, ये सब का आवाज़ आप दे सकते हैं, जिसका इस्तेमाल तो लोगों कॉमेडी वीडियो वगैरह में आप कर सकते हैं, ऐसे प्रोफेशनली आप नहीं कर पाएंगे इसको। उसके बाद दोस्तों हम लोग को यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है विंटेज। दोस्तों जो पीछे का जो background है उसमें अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा चारों तरफ डार्कनेस आ जाए तो आप विंटेज को ओपन कर दें। ये देखें कि सारा फोकस आपका बीच में ही रहेगा ऑडियंस का, अगर आप विंटेज लगाते हो, क्योंकि साइड साइड में थोड़ा डार्कनेस हो गया। तो दोस्तों ये मैंने देख लिया कि हम लोग मीडिया में कैसे अपने सेटिंग्स टूल्स को कर सकते हैं। तो दोस्तों अब हम लोग चलेंगे कि अब हम लोग अपने मीडिया में कैसे अपने लेयर को सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों हम लोग दोस्तों पहले मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और मैं यहाँ पर एक पिक सेलेक्ट करता हूँ, ठीक है। अगर मैं यहाँ से एक पिक सेलेक्ट करता हूँ तो इसको मैं यहाँ से आकर इसको करके यहाँ कर दिया। अब दोस्तों अगर पिक सेलेक्ट मान लीजिए किया तो यहाँ पर भी आपको सेम ऑप्शन देखने को मिल जाता है जो आपको वीडियो मिलता था, बल्कि उससे थोड़ा कम ही ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। ये देख सकते हैं रोटेट का ऑप्शन है, या इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। इसे आप चाहें तो यहाँ से बढ़ा सकते हैं, छोटा बड़ा करना हो क्लिक करके यहाँ सीजर पर क्लिक करेंगे, ट्रिम टू प्ले हेड कर देंगे लेफ्ट, इधर से कर देंगे राइट। ये हो गया मेरा, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये जो मीडिया हम लोग कैसे सिलेक्ट करते हैं और उसमें एडिटिंग करते हैं ये आपको समझ आ गई होगी। तो दोस्तों उसी तरह हम लोग अपने लेयर में भी जाकर जैसे मान लीजिए मीडिया तो आपको एनी how select करके रखना ही होगा। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में आपको क्रोमा की के बारे में सबसे पहले बता देता हूँ। मान लीजिए ये मेरा एक background है जो मैंने चूज़ कर लिया, ठीक है। तो दोस्तों इस पर अगर हम लोग लेयर लगाएंगे तो हम मीडिया में जाएंगे तो हम यहाँ से तीन दो चीज़ को चूज़ कर सकते हैं, या तो वीडियो या फिर अपने पिक को। तो दोस्तों अगर मैं अपने पिक को अगर यहाँ से चूज़ करूँ तो ये देख सकते हैं, अगर मुझे इसको बढ़ा लेता हूँ थोड़ा, ये जो पिक है दोस्तों यहाँ पर अगर मैं चाहूँ तो इसको फुल स्क्रीन करने के लिए इस पर इस पर देख सकते हैं, half, left, right, up, down जो भी करना है इससे हम लोग कर सकते हैं। तो उसको मैं फुल भी कर सकता हूँ, मैं इसको रहने देता हूँ, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर क्लिक करते हैं यहाँ पे हमको रोटेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद अगर इस पिक पे क्लिक करूँ तो यहाँ पर ट्रिम का ऑप्शन, ट्रिम कर लिया मैंने, ठीक है। ये थोड़ा ही सा बच गया, फिर से इसको बढ़ा लेता हूँ इधर, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अगर इस पर क्लिक करेंगे तो इन एनिमेशन यानी कि आपको पॉप, फेड, ये इस तरीके से मतलब जो हम लोग का फ़ोटो है वो कैसे एंट्री ले रही है वीडियो में, इस चीज़ को हम लोग यहाँ से सेट कर सकते हैं। जैसे मैं ड्रॉप कर देता हूँ या फिर यहाँ पे enter slide right, slide stamp, ये देख सकते हैं, तो स्लाइड डाउन, तो ये बढ़िया एनिमेशन। दोस्तों इस तरह ओवरऑल एनिमेशन होता है कि कैसे मतलब जब तक ये पिक वीडियो में दिख रही है वो मतलब किस पोजीशन में रहेगी, पल्स यानी कि धड़कते रहना, इस तरीके से, ताकि ऑडियंस का रिटेंशन जाए इस पर, ठीक है। इसका मेन मोटिव यही होता है। तो दोस्तों अगर हम लोग आउट एनिमेशन में आए, मतलब ये जब पिक जब ये इधर से चल जाएगी तो किस तरीके से जाएगी, slide up, slide down, right, fade या फिर स्पेन, इस तरीके से भी आप अपने इसको, मैं इसको फेड कर देता हूँ फ़िलहाल। तो दोस्तों ये हो गया। तो अब मैं आता हूँ नीचे क्रॉपिंग का ऑप्शन मिलता है, अगर इस पर आऊँ तो यहाँ से अपने पिक को, और दोस्तों अगर आप ये तो स्क्वायर में हो गया, और आप चाहते हैं कि किसी मतलब ये देख सकते हैं ये सर्कल वाला कितना बढ़िया लग रहा है ना, इस तरीके से देखिए मैंने अपने पिक को सिलेक्ट कर लिया, हो गया ना ये। फिर से अगर इस पर मैं क्लिक करूँगा तो अल्फ़ा ओपेसिटी मिल जाती है, मतलब देख सकते हैं कि ये कैसे ब्लेंड होने लगेगा background में ही, ऐसा लगेगा कि background में ही ब्लेंडिंग होने लगी, ठीक है। तो इस तरीके से अल्फ़ा ओपेसिटी का हम लोग यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों नीचे आए तो इसमें भी कलर फिल्टर का ऑप्शन मिलता है, जैसे देख सकते हैं, तो इस तरीके से कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों फिर से अगर मीडिया पर जो मैंने सिलेक्ट किया है लेयर वाइज आकर, और फिर से कलर एडजस्टमेंट करूँगा तो यहाँ से आप देख सकते हैं, इस तरीके से कर लेंगे आप। उम्मीद है समझ आ गई होगी आपको ये वीडियो। और दोस्तों यहाँ पर ब्लेंडिंग का ऑप्शन मिलता है, अगर दोस्तों ये देख सकते हैं कैसे background में ये घुल जाता है। तो दोस्तों इस तरीके से हम इसको कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों उसके बाद अब मैं इसको सिलेक्ट करके इसको डिलीट कर देता हूँ। अब दोस्तों मैं आता हूँ लेयर में, यहाँ जाऊँगा मीडिया में, और दोस्तों मैं यहाँ से एक वीडियो को चूज़ कर लूँगा। अब इसको दोस्तों फुल स्क्रीन नहीं, इसको मैं नहीं लेता हूँ, मैं ले लेता हूँ यहाँ पर एक लेयर में जाऊँगा, एक ग्रीन स्क्रीन वीडियो को ढूंढता हूँ। कहाँ गया भाई, एक मिनट थोड़ा देख लेता हूँ यहाँ से। जैसे कि ये मैंने ग्रीन स्क्रीन लिया। दोस्तों यहाँ पर भी आपको वीडियो में काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो दोस्तों जब ग्रीन स्क्रीन यहाँ पे चूँकि चूज़ करोगे तो आपको यहाँ पर क्रोमा की का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो इसको दोस्तों मैं क्या करूँगा, सबसे पहले टाइमलाइन पर अपने सेट कर लूँगा, ठीक है। ये देख सकते हो ऑलरेडी ट्रिम है ये। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमको ट्रिम का ऑप्शन मिलता है जिसकी ज़रूरत हमको नहीं है अभी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इन एनिमेशन आउट एनिमेशन की कोई भी ज़रूरत नहीं है, हम लोग को क्रॉपिंग का मेन ज़रूरत है। इसको हम लोग जो वेस्टिंग पार्ट यहाँ पे दिख रहा है लेफ़्ट टू राइट, इसको हम लोग कर लेंगे। और उसके बाद दोस्तों फिर से जब क्लिक करेंगे तो यहाँ क्रोमा की मिल जाएगा। दोस्तों इसको अगर इनेबल करेंगे और उसके बाद पिक को पूरा वाइट ले लेंगे और background को फुल्ली ब्लैक, और इस तरीके से हम लोग अपने background को चेंज कर सकते हैं पल भर में, ठीक है। तो ये देखिए मैंने अपने background को चेंज कर लिया। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, अब हम चाहें तो अपने वीडियो में कुछ अल्फ़ा ओपेसिटी को भी दिखा सकते हैं जो मैंने पिक में किया, ठीक है। उसी तरीके से दोस्तों हम लोग को यहाँ पर कलर फिल्टर भी देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से मैंने इसको सिलेक्ट कर दिया। रोटेटिंग मिररिंग इसमें भी हम लोग को मिल जाता है, जो कि यूज़फुल नहीं है यहाँ पर, ठीक है। इसको पहले मैं सीधा कर लेता हूँ, ये देखिए दोस्तों। उसके बाद अगर मैं यहाँ आऊँ नीचे तो कलर एडजस्टमेंट, वॉल्यूम इन्वेलप आपको यहाँ पे मिल जाता है। अपने वॉल्यूम को तेज़ कम कर सकते हैं किसी भी पोजीशन पर जाकर। तो दोस्तों अब मैं इसको सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर जो जो ऑप्शन मुझे बतानी थी मैंने आपको बता दिया। यहाँ से आप अपने वॉइस को तेज़ कर सकते हो, जैसे टू एक्स यानी कि टू परसेंट कर सकते हो, लेफ़्ट टू राइट भी कर सकते हो। दोस्तों अब मैं क्या करूँगा कि इसे यहीं पर रहने दूँगा। अब मैं चलूँगा वीडियो के तीसरे पार्ट पर, ठीक है। फिर से मैं इस प्रोजेक्ट को ओपन करता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर जब मैं लेयर में आया तो यहाँ पे कई बार ऐसा होता है कि हम लोग किसी ऐसे चीज़ को वीडियो में दिखाते हैं जो अपने ऑडियंस को दिखाना सही नहीं होता। तो दोस्तों लेयर में जाएंगे, इफेक्ट में जाएंगे और यहाँ पर गैसियन ब्लर पर क्लिक करके इसको दोस्तों यहाँ पर भी आपको देखिए इन एनिमेशन आउट एनिमेशन, जैसे मान लीजिए अपने फेस को मुझे यहाँ पर कोई चीज़ है जिसको मुझे हाइड करना है तो इसको मैं इस तरीके से करके ये देख सकते हैं आप, मेरा जो फोटो है वो ब्लर हो गया। उसी तरीके से हम लोग दोस्तों इसको भी एनिमेशन दे सकते हैं, इसमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता, हम लोग बस ट्रिम कर सकते हैं इससे। और यहाँ पर जब फिर से क्लिक करेंगे तो हम लोग को क्रॉपिंग का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। एक साइड में लाकर हम लोग इसको रख के यहाँ कर लेंगे। और जब क्रॉपिंग करेंगे दोस्तों, जब क्रॉपिंग में जाएंगे ही तो हम लोग को यहाँ पर शेप्स भी मिल जाते हैं। ये सर्कल वाला शेप्स मिल गया, ठीक है। ये यहाँ पे सर्कल बन गया, इस पर ऐसे रख देंगे।
उसके बाद दोस्तों जब फिर से मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे भी रोटेट, इसमें कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। फिर दोस्तों जब आएंगे लेयर में तो ओवरले का ऑप्शंस मिल जाते हैं। दोस्तों ओवरले में जब आएंगे तो यहाँ पे स्टिकर्स, कई बार ऐसा होता है कॉमेडी या फनी वीडियोस में हम लोग देना होता है, तो इस तरीके से हम अब इसमें भी हम लोग अपने एनिमेशन को दे सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे दे दिया, आउट एनिमेशन में मैं स्लाइड राइट दे देता हूँ, ठीक है। उसके बाद देखिए ये प्ले होगा तो कुछ इस तरीके से आएगा और ये चला गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इसको कर सकते हैं। इसको भी दोस्तों हम लोग मान लीजिए नहीं रखना है तो इसको ट्रिम भी हम लोग कर सकते हैं। और दोस्तों उसके बाद इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। फिर जब मैं लेयर पे आऊँगा तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे टेक्स्ट मिल जाता है। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ shahnawaz, ठीक है। जब मैंने shahnawaz लिखा तो ये जो टेक्स्ट आया दोस्तों इसको हम लोग फॉन्ट को यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ये हो गई चेंज। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे कलर को भी सिलेक्ट कर लेंगे, ये हो गया रेड। और दोस्तों उसके बाद मुझे टेक्स्ट यहीं तक चाहिए तो ट्रिम पर करके यहाँ से प्ले पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों जब इसको फिर से क्लिक करेंगे तो इसमें हम लोग को एक ऑप्शन मिल जाता है लेटर बाय लेटर। ये देखिए कितना बढ़िया एनिमेशन है टेक्स्ट के लिए। और आउट एनिमेशन में भी दोस्तों हम लोग को यहाँ पर मिल जाता है स्नैप क्लोज्ड, ये भी बढ़िया एनिमेशन है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर सेट कर दिया। अब कुछ कॉस्मेटिक्स आइटम में यहाँ पे चेंज, जैसे अल्फ़ा ओपेसिटी है, इसको फुल ही रहने देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग को रोटेट एंड मिररिंग जो किसी काम का नहीं है टेक्स्ट के लिए, ठीक है, क्योंकि जब टेक्स्ट उल्टा हो जाएगा तो फिर दिखेगा ही नहीं, तो इसके लिए नहीं है ये। उसके बाद दोस्तों हम लोग को यहाँ पर शेडो को हम लोग बंद कर सकते हैं, ग्लो को ओपन कर देंगे और यहाँ से कलर चूज़ कर लेंगे ब्लैक। ये देखिए ग्लो करने लगा। आउटलाइन पर क्लिक करेंगे, कलर चूज़ करेंगे ब्लैक। ये देखिए इसका आउटलाइन जो है ब्लैक हो गया। दोस्तों background भी चूज़ कर सकते हैं। अगर आपको फुल विड्थ background चाहिए तो आप यहाँ पर फुल विड्थ पर क्लिक करें, ठीक है। इस तरीके से आप अपने नेम को लिख सकते हैं और एनिमेशन चुके यहाँ पर, ये देख ले आप, ये देखिए हो गया। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर लेयर में आकर यहाँ पर एक टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर भी देख लिया। अब दोस्तों मैं आता हूँ हैंड राइटिंग में और दोस्तों यहाँ पर मैं पेंसिल ले लिया, अपना कलर भी एक चूज़ कर लेता हूँ ब्लैक। और दोस्तों मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, जैसे मैंने लिख दिया, क्या लिखा समझ नहीं आ रहा, डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। फिर से यहाँ आया मैं दोस्तों ये हैंड राइटिंग में, उसके बाद दोस्तों मैंने लिख दिया कलर, यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ मैं रेड, ठीक है।
दोस्तों मैंने यहाँ से चूज़ कर लिया, ठीक है। दोस्तों इस तरीके से करने के बाद आपको दोस्तों सब्सक्राइब, और मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करूंगा कि आप जाके सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों यहाँ पे इरेजर का ऑप्शन मिल जाता है जिससे हम लोग इसको इरेज भी कर सकते हैं। आप चाहें कि एक बार में ही इरेज कर दें, चुपचाप से इस पर क्लिक कर दीजिए, ये सब एक बार में इरेज्ड हो जाएगा, ठीक है। दोस्तों उसके बाद मैं हैंड राइटिंग पर जब क्लिक करूँगा तो यहाँ पर हम लोगों को इन एनिमेशन आउट एनिमेशन मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग देखेंगे तो ये ड्रॉप, तो इसका कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है दोस्तों, इसको मैं हटा देता हूँ। तो दोस्तों मैंने लेयर वाले सेक्शन को भी कंप्लीट कर दिया। अब दोस्तों मैं आ जाता हूँ ऑडियो वाले ऑप्शन पर। तो दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम लोग अपने वीडियोस के background में एक background म्यूज़िक को सेट करते हैं। तो दोस्तों background म्यूज़िक को सेट करने के लिए आपको सिंपली ऑडियो पर क्लिक करूंगा। यहाँ पे दोस्तों मेरे पास नो कॉपीराइट म्यूज़िक है, टेक background म्यूज़िक, इस पर क्लिक करूंगा तो ये प्लस का आइकन पर जब मैं क्लिक करूंगा तो ये हो गया सेट। और दोस्तों यहाँ पर मैं आके अपने वॉइस को 15% अप्रॉक्स करके यहाँ पर छोड़ दूंगा और सेलेक्ट कर दूंगा। अब दोस्तों इसको प्ले करूंगा तो ये काफ़ी बढ़िया लगेगा, आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा इसे। तो दोस्तों यहाँ पर भी हम लोग को मान लीजिए कहीं पे ऑडियो जैसे रखनी है 15%, कहीं पे उससे भी आपको कम चाहिए तो ये आप थोड़ा सा और यहाँ से तेज़ ज़्यादा इस तरीके से कर सकते हो। हो गया ये, और मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ। फिर से दोस्तों जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर background का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। आप इसको भी सिलेक्ट कर सकते हो, दूसरा सा इफेक्ट आएगा एकदम background वाला। दोस्तों यहाँ पे लूप का ऑप्शन आपको मिल जाता है, एक्सटर्नल। और दोस्तों यहाँ पर कुछ खास नहीं है, बस मेन यहाँ पर जो है वो है अपने आवाज़ को चेंज करना रोबोट और चीप मंक में। और दोस्तों यहाँ पर जो वॉल्यूम को जो कम बेस करते हैं, इंक्रीज डिक्रीज, यहाँ पर से ये बहुत काम की चीज़ है ये वाली टूल, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से ऑडियो में कुछ ज़्यादा हम लोग को देखने को नहीं मिलता है। इसको दोस्तों मैं डिलीट कर दूंगा। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम लोग अपने वीडियोस को जब बनाते हैं तो हम लोग उस वक्त वॉइस ओवर नहीं करते हैं, तो बाद में ही वॉइस ओवर करते हैं ताकि अच्छे से उसके बारे में डिटेल दिया जा सके। ऐसा दोस्तों होता है मोबाइल के अनबॉक्सिंग या बाइक जो मोटो व्लॉग वगैरह होता है उसमें। तो दोस्तों हम लोग वैसा भी कर सकते हैं अपने किसी वीडियो के रिव्यू वगैरह, अगर उस टाइप का वीडियो है तो। तो दोस्तों हम लोग को सिंपली वॉइस पर क्लिक करना है, दोस्तों यहाँ पर स्टार्ट कर देना है। दोस्तों यहाँ पर मैं अपने ऑडियो को रिकॉर्ड कर लूँगा और यहाँ पर फिर स्टॉप कर दूंगा। दोस्तों स्टॉप करने के बाद यहाँ पर हम लोग को वॉइस को अगर तेज़ करना है तेज़ कर देंगे। दोस्तों फिर से जब वॉइस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप रिव्यू के लिए सुन भी सकते हो, आप री रिकॉर्ड भी कर सकते हो अपने वीडियो को यहाँ पर फिर से आके बिना इसको कट किए, चूँकि ये डिलीट हो जाएगा इसलिए आप डिलीट किए बिना भी इसको री रिकॉर्ड कर सकते हो। इसको मैं स्टॉप कर देता हूँ, ये देखिए ऑटोमेटिक वो डिलीट होकर ये आ गया। अब दोस्तों फिर से जब मैं ऑडियो पे आता हूँ, आज ये रिकॉर्ड होता है उसको मैं सेव करता हूँ यहाँ से, तो यहाँ पे मुझे इसको background करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, ट्रिम करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग को जो ऑप्शन मिल गया उसमें जो मेन ऑप्शन है ये वाला, ठीक है। अपने वॉइस को ऊपर नीचे हम लोग कर सकते हैं किसी भी पोजीशन पर जाकर। फिर से दोस्तों मैं इस पर जब क्लिक करूँगा तो ये तो मैं पहले भी आपको बता चुका। तो दोस्तों फाइनली मैंने फोर्थ वाले ऑप्शन यानी कि ऑडियो वाले सेक्शन को भी मैंने कंप्लीट कर दिया। अब दोस्तों मैं आपको चलता हूँ मिसलेनियस में लेके। दोस्तों मान लीजिए अगर मैंने इस पर क्लिक किया तो ये जो ऊपर में जो एरो वाला है इसको अंडू कहते हैं, इसको रेडू कहते हैं, ठीक है। अंडू रेडू अगर मुझसे गलती हो गई तो मैं इससे कर सकता हूँ। अब दोस्तों मान लीजिए हमने प्रोजेक्ट में जितना लेयर ये सब सेट किया हम लोग को दिख नहीं रहा एक बार में, तो इस तरीके से हम लोग इस पर क्लिक कर देंगे और जब ये इस पर जब क्लिक करेंगे रेज्यूम के नीचे तो ये देखिए जो इमेज है मेरा दिखने लगेगा। इस तरीके से भी इमेज छोटा हो जाएगा और जितने भी मैं प्रोजेक्ट लेयर वगैरह लगा रहा हूँ प्रोजेक्ट में वो सारा हम लोग को दिखने लगेगा काफ़ी बड़ा बड़ा, जिससे हम लोग को वीडियो बनाने में आसानी होगी। तो इस तरीके से मैं इसको फिर से इसी पोजीशन में ले आता हूँ। दोस्तों फिर से अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ अंडू रीडू को नीचे दोस्तों आपको एक स्क्वायर सा देखने को मिल जाता है। इसमें आपको चार ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। अगर इसी पोजीशन को अगर आप कैप्चर करना चाहते हैं, ठीक है, तो इस पर क्लिक करके capture and save frame at play head, इस पर आप क्लिक कर दें, आपका जो है ये वाला पोजीशन कैप्चर होके सीधे गैलरी में चला गया, ठीक है। नहीं विश्वास है मैं आपको ले चलता हूँ, यहाँ मीडिया में गया, यहाँ कैप्चर वाला पे क्लिक करूँगा, ये आ गया, ये देख सकते हैं यही था ना। इसको मैं यहाँ से इसको रहने देता हूँ। ये देख सकते हैं कि इसका जो आउट इन पोजीशन लास्ट और एंड पोजीशन सेम नहीं है। इस पर भी मैं आपको एक सेटिंग बताने वाला हूँ, इसलिए मैंने इसको छोड़ दिया। दोस्तों यहाँ पर आपको capture capture frame and insert to left clip, अगर आपको बाएं साइड में मान लीजिए इसको मैं कैप्चर कर रहा हूँ इस पोजीशन हमको बाएं साइड में ये कैप्चर करके पिक चाहिए तो आप इस पर क्लिक कर दें। आ गया ना बाएं साइड में, देख लें दाएं साइड में कुछ नहीं है। इस पोजीशन पर मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पर थर्ड वाले ऑप्शन पर राइट पर क्लिक करूंगा, ये देखिए राइट में जुड़ गया। फिर से इस पोजीशन पर आके दोस्तों मैंने capture frame and as layer, ठीक है, अगर मुझे लेयर में अगर इसको ऐड करना है तो फोर्थ पे क्लिक करेंगे। ये देखिए नीचे में लेयर बन के आ गया। दोस्तों इसको हम लोग हाफ कर लें, फुल कर लें, कुछ भी यहाँ से मैं कर लिया इसको, ठीक है। तो ये काफ़ी उम्मीद करता हूँ इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको लगी होगी और वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि जो मैंने मेहनत किया दोस्तों वीडियो को बनाने के लिए, अब क्या करूँ वीडियो थोड़ी लंबी तो हो गई, लेकिन मुझे यकीन है कि एक वीडियो अगर आपने देख लिया ना तो फिर आपको दूसरी देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों उसी तरीके से मैं यहाँ पे इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपको डिलीट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। दोस्तों एक जो पिक बचा उसमें दोस्तों यहाँ पे अगर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करोगे तो आपको ऑप्शन मिलता है डुप्लीकेट। डुप्लीकेट के लिए क्लिक कर दिया मैंने, ये डुप्लीकेट बन गया। इसके नीचे भी kinemaster का नहीं, इसके नीचे kinemaster का ऑडियो नहीं है।
फिर से क्लिक करूँगा, थ्री डॉट पर क्लिक करके डुप्लीकेट एज लेयर, ये देखिए लेयर में आ गया ये, ठीक है, आ गया ना। डिलीट कर देता हूँ इसको। अब दोस्तों जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो एक ऑप्शन हम लोग को और मिल जाता है, ठीक है। वो ऑप्शन हम लोग को देखने को तब मिलेगा जब हम लोग क्रोमा की का यूज़ करेंगे। जैसे मैं यहाँ पर आया और दोस्तों मैं यहाँ पर एक्सपोर्ट में गया और यहाँ पर आ गया और एक इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैंने एक background चुना, ठीक है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और इस ऑडियो को भी मैं हटा देता हूँ यहाँ से। अब मैंने दोस्तों अगर मैं लेयर में आया, मीडिया में गया, उसके बाद यहाँ से एक फ़ाइल को अगर चुन लिया यहाँ से, इसको मैं दोस्तों यहाँ से क्रॉप कर दूँगा, जो मैं आपको बता चुका हूँ कैसे करना है इस तरीके से। और दोस्तों इसके बाद मैं क्रोमा की में आऊँगा, सिंपली इसको इनेबल कर दूँगा और यहाँ से इसको ब्लैक करके यहाँ से बड़ा कर लूँगा। तो दोस्तों इस तरीके से ये हो गया। इस पर जैसे मैं दोस्तों क्लिक करूँगा हम लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है यहाँ पर डिलीट के ऊपर कस्टम एनिमेशन, जिसको हम लोग की कहते हैं, ठीक है, चाबी। इसको और क्लिक करूं अगर दोस्तों ये आपका पोजीशन हो गया, अगर आप चाहते हैं तो इस पर एक डॉट पर क्लिक करेंगे, देखिए आपका यहाँ डॉट बन गया, इसको आप इस तरफ ले आए, ठीक है, और यहाँ से ओके कर दें। अब देखो अब क्या होता है, इस तरीके से ये हो गया, ठीक है। अब मान लीजिए चाहे मैं चाहता हूँ कि ये एकदम इस तरफ आ जाए तो इस पर मैं क्लिक करके यहाँ लाऊंगा और इसको डायरेक्ट यहाँ ले आऊँगा। अब देखो, अब दोस्तों मैं चाहता हूँ कि ये तुरंत फ़ौरन उस तरफ ही चला जाए, इस पर क्लिक करके इस पर इधर मैं ले आऊँगा। ये डॉट को जितना नज़दीक रखोगे उतना फास्ट हम फास्ट ये काम करेगी। जैसा कि देखिए आप, ये तो कितना धीरे धीरे गई ना, अब ये इधर आ गई, अब इससे भी फास्ट इस तरफ आ गया ना। तो इस तरीके से हम लोग कर सकते हैं। उसी तरह दोस्तों सब्सक्राइब बटन भी हम लोग यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ मीडिया में गया, मीडिया में जाने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पे टेक्स्ट पर गया और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सब्सक्राइब। और दोस्तों मैं इसका जो कलर है, कलर जो है दोस्तों मैं इसका येलो चूज़ करूँगा और यहाँ पे ये देख सकते हैं। और इस पर मैं की पर क्लिक करूँगा और दोस्तों यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, इसको यहाँ ले आता हूँ। फिर दोस्तों फिर क्लिक करके फिर यहाँ ले आता हूँ, फिर इस पर क्लिक करके दोस्तों मैं यहाँ ले आता हूँ और मैं अपने मुंह पर ले जाकर छोड़ देता हूँ। अब देखिए ये कैसा काम करता है। ये देखिए इस तरीके से आप किसी भी तरह से अपने एनिमेशन को दे सकते हैं। इस पर मैं क्लिक करके इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। क्रोमा की भी मैंने आपको बता दिया। तो दोस्तों अब जो सेटिंग्स की जो ज़रूरत पड़ती है हम लोगों को, उसमें दोस्तों हम लोगों को एक ऑप्शन जो है, अगर वो अगर एक ऑप्शन अगर हम लोग जान लें तो वो काफ़ी काम आने वाली है। जैसे अगर मैं सेटिंग में आया तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे अबाउट एडिटिंग में अगर मैं जाता हूँ तो मैं किसी भी फ़ोटो को अगर सिलेक्ट करता हूँ तो वो देखते होंगे कि सिक्स सेकेंड का ही दिखता है। तो दोस्तों अगर हम चाहें तो उसको ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव सेवन, अब देखिए अब मैं कोई भी पिक को अगर यहाँ किसी न्यू प्रोजेक्ट में आऊँगा और यहाँ पर मैं मान लीजिए कैप्चर वाले को अगर 10 बार अगर सिलेक्ट करूँ, ये देख सकते हैं कि कितना छोटा होने लगा, ठीक है। इस तरीके से अगर मैं सेटिंग में जाऊँ और यहाँ एडिटिंग में आऊँ, अब दोस्तों अगर मैं इसको 15 सेकंड कर दूँ, अब दोस्तों अगर मैं मीडिया में जाकर अगर इस कैप्चर वाले को क्लिक करूँ ये तो ये देख सकते हैं हो गया ना। दोस्तों आप इसको मैं बैक लेता हूँ, इस प्रोजेक्ट को मैं आके सिंपली यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। फिर से एक न्यू प्रोजेक्ट लेता हूँ। अब दोस्तों मैं फिर से आपको यहाँ पर क्लिक करके दिखाता हूँ कि अगर मैंने इसको सिलेक्ट किया, ठीक है, तो ये जो पिक है आपको end position, last position, starting last position same नहीं है। अब दोस्तों आप चाहते हैं कि मुझे बार बार ये सेटिंग नहीं करनी पड़े, चुपचाप से सेटिंग में जाइए, एडिटिंग में आइए, फिट इन स्क्रीन पर क्लिक कीजिए, राइट क्लिक कीजिए। अब दोस्तों जो भी आप मीडिया ऐसे चूज़ करेंगे ये फिट इन स्क्रीन मिलेगा। देखिए ये जो तीन अभी जो मैंने किया ये फिट इन स्क्रीन है, ये देख सकते हैं। अब दोस्तों अगर आपको दो, ठीक है, फिट इन स्क्रीन है दोस्तों। अब दोस्तों मैं यहाँ से बैक हो लेता हूँ और दोस्तों मैं चलता हूँ इस वाले में और इसको फिर से ओपन कर लेता हूँ। और दोस्तों इसको मैं बढ़ा लेता हूँ थोड़ा, ठीक है। दोस्तों मैं, मैं अगर चाहता हूँ कि यहाँ पे मैं फिर से एक मीडिया अगर स्क्रीनशॉट नहीं, अगर मैं चाहता हूँ कि फिर से मैं, चलिए मैं इस वाले को यहाँ से, तो ये देख सकते हैं कि ये दो जो है इसके बीच में हम लोग बहुत सारे एनिमेशन को दे सकते हैं। जैसे मैं इधर आता हूँ, ये देखिए एक एनिमेशन, एक मिनट इसको थोड़ा कम, ये देखिए अब किस तरीके से ये चेंज होगा। अब मैं चाहूँ तो यहाँ पे सर्कल भी लगा सकता हूँ। अब देखिए ये कैसे काम करता है। इस तरीके से हम लोग कुछ भी यहाँ पर सेव कर सकते हैं, ठीक है, स्टार भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने वीडियोस की एडिटिंग कर सकते हो। और दोस्तों मुझे उम्मीद है कि मैंने अप्रॉक्स सभी चीज़ों को कैप्चर कर लिया, बस सेटिंग वाले सेक्शन को छोड़ देता हूँ। इस पर एक अगर आपको कमेंट में अगर आप एक कमेंट करते हो कुछ लोग कि मुझे सेटिंग्स के बारे में बताइए, तो मैं दोस्तों सेटिंग के बारे में बताऊँगा इस वीडियो में, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मुझे भी मोटिवेशन मिले इसके लिए अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और मुझे ऐसे ही सपोर्ट कीजिए। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट।